कुवैत में जो लेबर वर्कर्स कंपनियों में काम करते हैं तो कुछ ऐसी कंपनियाँ हैं कुवैत में जिनकी सैलरी काफ़ी लेट होती है, जैसे कि कई कई बार तो दो दो, चार चार, पाँच पाँच महीने तक लेट हो जाती है सैलरी। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि कंपनी के अंदर जैसे कि कुछ क्लीनिंग कंपनियाँ हैं, उनकी सैलरी टाइम से नहीं मिलती, काफ़ी टाइम तक लेट हो जाती है, वर्कर्स काम भी छोड़ देते हैं कई सारे। बहुत सी कुछ ऐसी कंस्ट्रक्शन कंपनियाँ हैं कुछ जिनकी सैलरी काफ़ी लेट होती है तो वो भी काम छोड़ देते हैं या फिर धीरे धीरे करते रहते हैं तो काफ़ी टाइम लेट होती है। तो ऐसा इसलिए होता है कि कुछ कंपनियाँ होती है जिनका कोई भी किसी भी टाइप से उल्लंघन होता है तो उनका जो चेक पास होता है तब पेमेंट काट लिया जाता है, उनसे कुछ ना कुछ बड़ा उल्लंघन होता है, कुछ बड़ा मामला होता है या फिर कोई कॉन्ट्रैक्ट को पूरा नहीं करते हैं उससे पहले या टाइम से पूरा नहीं होता कॉन्ट्रैक्ट, तो उसमें क्या होता है पेमेंट काट लिया जाता है। फिर उसके बाद में उनको अगर चेक नहीं मिलेगा तो वो आगे लेबर को सैलरी नहीं देते हैं टाइम से। इसके बाद में अब एक तो उनका चेक रोक लिया जाता है, वो पेमेंट उसमें कट जाता है। अब इसमें इंस्टॉलमेंट भरनी होती है, जो लोन लिया होता है उसको भरना पड़ता है कंपनी को, और लेबर को सैलरी कहाँ से दें, तो फिर इसमें कंपनियाँ फंस जाती है, तो सैलरी नहीं दे सकती, इसीलिए काफ़ी लेट हो जाता है। ज़्यादातर मामले यही होते हैं इसमें कि इंस्टॉलमेंट कहाँ से भरें और लेबर को सैलरी कहाँ से दें, आगे से चेक रोक लिया जाता है। तो अगर कंपनियाँ टाइम से काम, जो कॉन्ट्रैक्ट का टाइम होता है उससे पहले काम या उस कॉन्ट्रैक्ट के टाइम डेट तारीख तक काम अगर पूरा कर दे या फिर कुछ उल्लंघन ना हो जिसमें कि बड़ा उनको मुखालफा या जैसे कि कोई सरकारी कामकाज करती है, जमैया बनाने का सुपरमार्केट या और भी कुछ होते हैं, उनमें कुछ बड़ा उल्लंघन हो जाता है तो उनका जो है मुखालफा दे के प्राइस काट लिए जाते हैं, जो भी उसका बनता है उल्लंघन होता है उस टाइप का गवर्नमेंट काट लेती है। उसके बाद में अब वो इंस्टॉलमेंट कहाँ से भरें और लेबर को सैलरी कहाँ से दें, या फिर अगर चेक नहीं काटे, जैसे कोई उल्लंघन नहीं किया है तो जो चेक मिलते हैं वो कहीं और यूज़ कर लिए जाते हैं और लेबर को सैलरी टाइम से नहीं मिलती है। तो ऐसे कई सारे कारण हैं जिसमें कंपनियाँ सैलरी टाइम से नहीं देती है। इसमें जो कंपनी के इकामे वाले हैं उनको धीरे धीरे करके मिल जाता है, जो बाहर के लोग हैं कई बार उनको सैलरी नहीं मिलती है, इसीलिए ऐसी कंपनियों में काम करने से बचें। जो बाहर के वीज़ा उल्लंघन वाले हैं वो काम करते हैं ऐसी कंपनियों में जिनका इकामा कुछ और रहता है और इन कंपनियों में काम करते हैं सैलरी के लिए, तो ऐसा ना करें। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि कुवैत की आने वाली ज़रूरी इंपॉर्टेंट खबरें मिस ना हो।